Hello everyone, welcome to easyexamnotes.com. And in Python programming, till now हम डिस्कस कर चुके हैं इन टॉपिक्स को। In this episode we are going to discuss about list methods in Python. यदि हम प्रीवियस एपिसोड की बात करें तो प्रीवियस एपिसोड में हम डिस्कस कर चुके हैं what is list, जहां पर हमने देखा था कि list is similar to array in C programming language, और we can say list is collection. A list can contain more than one values, or we can say list is having different types of values. So now we can discuss different methods in list. So let's take an example. एक लिस्ट हमारे पास है, लिस्ट का नेम है नेम, ओके, और यहाँ पर कुछ वैल्यूज रखी है लाइक jayesh umre, कुणाल, इंदौर। सो हमें यहाँ पे कैलकुलेट करना है number of elements in list. Okay, so उसके लिए एक मेथड हमारे पास है, that is len method. Len method के पैरामीटर में हम पास करेंगे लिस्ट नेम, ओके, और आउटपुट को हम यहाँ पे प्रिंट कर लेते हैं। इस प्रोग्राम को सेव करें। मैंने सेव किया डी ड्राइव में easy exam notes dot P Y के नेम से। प्रोग्राम को रन करके देख लेते हैं। सो हमें यहाँ पर आउटपुट में मिल रहा है 4। That means इस लिस्ट के अंदर 4 एलिमेंट्स है, 1 2 3 and 4। Now next is append method. लेकिन अपेंड मेथड को हमें यूज़ करना पड़ता है लिस्ट नेम के साथ, जैसे नेम डॉट अपेंड, ओके। और इस अपेंड मेथड के अंदर अगर हम नेम पे देखें तो अपेंड से हमको मीनिंग निकल रहा है, append means we have to add something here, okay. So हमें यहाँ पर क्या ऐड करना है, एक आर्ग्यूमेंट में पास करता हूँ डेट is Burhanpur, तो बुरहानपुर हमारी लिस्ट के अंदर ऐड हो जाएगा। Now just print the list, the name of the list is name. So यदि हम आउटपुट देखें लिस्ट में ऐड हो चुका है बुरहानपुर, लेकिन बुरहानपुर ऐड कहाँ पे हुआ है, लास्ट में। अब हम क्या चाहते हैं कि बुरहानपुर ऐड हो जयेश के पहले, and for this we are going to use insert method here. लेकिन इंसर्ट मेथड को भी हमको लिस्ट नेम के साथ में कॉल करना पड़ेगा, ओके। और हमें यहाँ पर ऐड क्या करना है, बुरहानपुर, लेकिन कहाँ पे ऐड करना है, before Jayesh, okay. That means यहाँ पर हमको इंडेक्स नंबर पास करना पड़ेगा। इंडेक्स नंबर पास किया मैंने 0, और यहाँ पर हम नेम लिस्ट को प्रिंट कर देते हैं। Let's check the program.
सो यदि हम आउटपुट में देखें बुरहानपुर ऐड हो चुका है इंडेक्स नंबर जीरो पे। अब नेक्स्ट मेथड हमारे पास है रिमूव। एक्चुअली हमको नेम से क्लियर हो रहा है remove means we are going to remove something. Okay, but इस रिमूव मेथड को यूज़ करने के लिए हमको नेम लिस्ट का यूज़ करना पड़ेगा, नेम डॉट रिमूव। और रिमूव मेथड के जो भी हमको रिमूव करना हो, फॉर एग्जांपल मुझे रिमूव करना है Jayesh, okay, here is the value Jayesh, तो जयेश यहाँ से रिमूव हो जाएगा। Let's check the output. So यदि हम देखें उमरे कुणाल एंड इंदौर, जयेश यहाँ से रिमूव हो चुका है। This is the use of remove method. अब नेक्स्ट आती है पॉप मेथड। ओके, यदि पॉप को हम देखें, पॉप का सेम मीनिंग निकल रहा है रिमूव करना, डिलीट करना। ओके, और पॉप मेथड को यूज करने के लिए हमको अगेन लिस्ट के नेम को यूज करना पड़ेगा। देन आर्ग्यूमेंट के अंदर हमको पास करना है इंडेक्स नंबर। अब यदि जयेश को हमको रिमूव करना है तो जयेश का इंडेक्स नंबर यहाँ पर क्या है, जीरो। ओके, तो मैं यहाँ पर जीरो पुट कर देता हूँ। यदि हम आउटपुट में देखें तो जयेश यहाँ से रिमूव हो चुका है। लेकिन जिस तरह से पॉप मेथड होती है, ठीक इसी तरीके से डेल नाम का कीवर्ड भी होता है। ओके, हमें जिस इंडेक्स नंबर को रिमूव करना है, जैसे हमें रिमूव करना है यहाँ पे जीरो को, तो यहाँ पे जीरो पुट कर देंगे। सो यहाँ पर भी हमको सेम आउटपुट मिलेगा जिस तरीके से आउटपुट हमको पॉप मेथड के अंदर मिला है। लेकिन यदि मैं डेल को कुछ इस तरह से यूज़ करूँ, ओके, जस्ट हमने डेल कीवर्ड का यूज़ करके लिस्ट का नेम पास कर दिया। अगर मैं इस तरीके से यूज़ करता हूँ तो हम देखते हैं कि आउटपुट पे क्या इफेक्ट गिरा। हमें यहाँ पे आउटपुट में क्या मिल रहा है, name error, name is not defined. और एरर कहाँ पे, प्रिंट मेथड के अंदर, जहाँ पे हम नेम को प्रिंट कर रहे हैं। बिकॉज डेल मेथड ने क्या किया, जो नेम नाम की लिस्ट थी, ओके, लिस्ट को रिमूव कर दिया। डेट मीन्स जब हम प्रिंट मेथड के अंदर नेम नाम की लिस्ट को प्रिंट करने गए, उस केस में नॉट डिफाइंड आ गया, बिकॉज नेम नाम की लिस्ट एग्जिस्टेंस में थी ही नहीं। नेक्स्ट मेथड है क्लियर मेथड। एक्चुअली हमको नेम से क्लियर हो रहा है। ओके, क्लियर मेथड क्या करेगी, एम्प्टी करेगी लिस्ट को। अब यूज़ करने का तरीका क्या है कि आपको लिस्ट का नेम पुट करना है और डॉट ऑपरेटर का यूज़ करना है। जस्ट प्रोग्राम को सेव करके रन कर देते हैं। सो यदि हम देखें आउटपुट में क्या आ रहा है, नथिंग। डेट मीन्स लिस्ट की सारी वैल्यूज़ को यहाँ से रिमूव कर दिया गया है, list is empty now. Now next method है कॉपी। लेकिन कॉपी मेथड को भी लिस्ट के नेम के साथ यूज़ किया जाता है। अब हमको नेम से क्लियर हो रहा है, कॉपी मेथड मीन्स क्या, कॉपी द लिस्ट। लेकिन लिस्ट को कॉपी करेंगे तो रखेंगे कहाँ, डेट मीन्स हमको वन मोर वेरिएबल की जरूरत पड़ेगी। ओके, तो मैं यहाँ पर वन मोर वेरिएबल ले लेता हूँ, नेम दे दिया name copy, this is another variable. That means जो कॉपी मेथड है, नेम को कॉपी करके नेम कॉपी नाम के वेरिएबल के अंदर स्टोर कर देगी। Now we are going to print name copy list.
तो यदि हम आउटपुट देखें हमको सेम आउटपुट मिल रहा है जो नेम को प्रिंट करने के बाद मिलता। अब जिस तरह से हमने कॉपी मेथड का यूज़ किया है, ठीक इसी तरीके से वन मोर मेथड Python में है, उस मेथड का नाम है लिस्ट। ओके, लिस्ट मेथड के अंदर जिस लिस्ट को कॉपी करना है उससे एज आर्गुमेंट पास कर दो, ये सेम वर्क करेगी जो कॉपी मेथड ने किया था। हमें पता है कि एक लिस्ट के अंदर डुप्लीकेट वैल्यूज हो सकती है। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि जो जयेश हमारे पास है, वन मोर टाइम हमने प्रिंट कर दिया, one more time, one more time, okay, they are duplicate values. अब हमें ये पता करना है कि जयेश वैल्यू कितने टाइम्स लिस्ट के अंदर एग्जिस्ट करती है। तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे काउंट मेथड का, और काउंट मेथड के अंदर हम पास करेंगे जिस स्ट्रिंग को, जिस वैल्यू को हमको फाइंड करना है या काउंट करना है। लेकिन काउंट मेथड को यूज़ करने के लिए हमको लिस्ट डॉट ऑपरेटर का यूज़ करना पड़ेगा, और जो भी रिजल्ट यहाँ पे आने वाला है उस रिजल्ट को हम स्टोर करेंगे किसी और वेरिएबल के अंदर। मैंने स्टोर कर लिया ए के अंदर, और हम देखते हैं कि ए के अंदर क्या स्टोर हुआ है। सो यदि हम देखें यहाँ पर क्या स्टोर हुआ है, 9। दैट मीन्स नेम लिस्ट के अंदर जयेश 9 टाइम्स अपीयर हुआ है। काउंट मेथड ने काउंट किया 9 times. Now next is reverse method. यदि हम देखें तो हमको नेम से क्लियर हो रहा है कि यहाँ पर आई थिंक रिवर्स होने वाला है ऑर्डर। देख लेते हैं यूज़ करके। लेकिन जब भी हमको रिवर्स मेथड का यूज़ करना है हमको लिस्ट के नेम को यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा। ओके, और हम यहाँ पे प्रिंट कर लेते हैं लिस्ट नेम को। Check the output. सो यदि हम देखें तो यहाँ पे ऑर्डर रिवर्स हो चुका है, Indore first, then Kunal, then Umre, then Jayesh. अब हमने कुछ वैल्यूज़ बढ़ा दी है नेम लिस्ट के अंदर। अब हमें ये पता करना है कि वेरिएबल या फिर वैल्यू जे का इंडेक्स नंबर क्या होगा। हमें फाइंड आउट करना है index number. That means we are going to use index method. Name से हमको क्लियर हो रहा है, हमें इंडेक्स पता करना है वेरिएबल जे का या वैल्यू जे का। मैं यहाँ से कॉपी किया, यहाँ पर पेस्ट कर दिया। लेकिन इंडेक्स मेथड को यूज़ करने के लिए हमें कॉल करना पड़ेगा नेम लिस्ट को भी, जो लिस्ट का नेम है। ओके, अब जो भी यहाँ पर रिजल्ट रिटर्न होने वाला है उसको हम स्टोर करेंगे किसी वेरिएबल के अंदर। मैं ए के अंदर स्टोर कर लेता हूँ और ए को हम यहाँ पर प्रिंट करवा देते हैं। देखिए कि आउटपुट हमें क्या मिलता है। So the output is 13. That means value j is having index number 13. Next method is sort here. Actually हमको नेम से क्लियर हो रहा है, sort means some kind of sorting here, और we can say some kind of arrangement. So sort method को यूज़ करने के लिए हमें यूज़ किसके साथ करना है, नेम के साथ, जो कि लिस्ट का नेम है। सॉर्ट मेथड को कॉल करने के बाद हम लोग क्या करेंगे कि जो भी हमारे पास लिस्ट है मीन्स नेम, इसको हम प्रिंट करके देखते हैं कि अब किस तरीके से अपीयर हो रही है आउटपुट के अंदर।
सो यदि हम देखें कुछ इस तरह से यहाँ पर अपीयर हो रही है, मीन्स अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में। अब हमारे पास टू लिस्ट है, list one and list two. Now we are going to use extend method. Okay, हमको नेम से मीनिंग निकल रहा है इस मेथड का भी। अब यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा हूँ लिस्ट वन डॉट और एक्सटेंड के पैरामीटर में हमने पास कर दिया लिस्ट टू को। अब देखते हैं हम लोग आउटपुट हमें क्या मिलता है। वन को हम यहाँ पर प्रिंट कर देते हैं। यदि हम आउटपुट देखें लिस्ट वन के अंदर लिस्ट टू अपेंड हो चुकी है, लिस्ट टू ऐड हो चुकी है। अभी हमने एक्सटेंड मेथड का यूज़ किया था लिस्ट वन में लिस्ट टू को ऐड करने के लिए। हम यहाँ पर अनदर तरीका भी यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल वन के अंदर हमने ऐड कर दिया लिस्ट टू को और जो भी आउटपुट आएगा उसको हमने स्टोर कर दिया वेरिएबल एक्स के अंदर और एक्स को हम यहाँ पर प्रिंट कर देते हैं। ओके, यहाँ भी लिस्ट वन में लिस्ट टू ऐड हो चुकी है। तो अनदर तरीका क्या हम इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं। So these were some of the methods in list. वैसे हमें काफ़ी कुछ डिस्कस करना है इन फ्यूचर एपिसोड्स में। Okay, now in next episode we are going to discuss about tuples in Python. Thank you, thank you for watching.